अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान मुबारक की एक बहुत ही ख़ास रेसिपी आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। हम बनाएंगे खट्टी मीठी इमली और खजूर की चटनी। ये बहुत ही मज़ेदार और बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल की चटनी है। तो ये बना के आप स्टोर कर लें और आराम से पूरा महीना आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चले फिर बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने इमली ले ली थी 200 ग्राम। तो इमली में अब हम डाल देंगे गर्म पानी। तो मैं दो कप गर्म पानी डाल रही हूँ, ठंडा पानी ना डालिएगा। दो कप गर्म पानी डाल देना है 200 ग्राम इमली में और इसे हम रख देंगे एक साइड पे। अब हम ले लेंगे खजूरें। तो खजूरें मैं इसमें डाल रही हूँ पाँच, ये मैंने वॉश कर ली हैं। उसके बाद फिर इसमें भी मैं गर्म पानी डाल दूँगी। तो मैं गर्म पानी ही दोनों में डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और जल्दी से फिर हमारी चटनी भी तैयार हो जाएगी। इससे दो फ़ायदे हैं। तो पंद्रह मिनट के लिए मैंने दोनों को भिगो के रख दिया। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं। तो अब हम देखते हैं। तो ये देखें, ये खजूरें कितनी सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब हम खजूरों में से इसके बीज जो हैं वो निकाल देंगे। तो खजूरों को पहले इसीलिए मैंने वॉश कर लिया था क्योंकि हम ये पानी ज़ाया नहीं करेंगे, इसी में हम खजूरों को ग्राइंड कर लेंगे। तो बीज निकालने के बाद इसे एक साइड पर रख दें और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। अब आते हैं हम इमली की तरफ। तो ये देखें इमली कितनी सॉफ्ट हो चुकी है, क्योंकि गर्म पानी डाला था इसलिए इसका पल्प जो है वो जल्दी और आसानी से नरम पड़ जाता है। तो ये देखें ये कितनी आसानी से गुठलियों से अलग हो रहा है। अब इसे हम थोड़ा हाथों से अच्छे से मसल लेंगे और जितना भी पल्प है वो सारा हम निकाल लेंगे। तो, तो ये देखें मसलते हुए इसमें से ये जो डंडियाँ हैं ये भी आप निकाल दें जितनी भी निकल रही हैं, और बाकी फिर अच्छे से सारा इमली का गूदा जो है वो आप अलग कर दें गुठलियों से। तो ये देखें जितना आसानी से ये हो सकता था, क्योंकि हमने गर्म पानी डाला था इसलिए हमें इसे पकाना भी नहीं पड़ा। ये इसी में ही पंद्रह मिनट में आराम से सॉफ्ट हो जाता है और निकल जाता है। तो जब सारा गूदा जो है वो गुठलियों से अलग हो जाए उसके बाद फिर हमने इसे छान लेना है। छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि गुठलियों के साथ साथ छोटे छोटे इसमें और भी पार्टिकल्स होते हैं वो भी निकालने ज़रूरी होते हैं। तो इसमें मज़ीद थोड़ा सा और पानी मैंने डाल दिया ताकि हम आसानी से इसे निकाल सकें। अब चम्मच से आप जब इस तरह प्रेस करेंगे तो सारा गूदा जो है वो गुठलियों से अलग हो जाएगा। इस तरह आपने कर लेना है। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगी हमने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। ये चटनी इतनी मज़ेदार है, आप इसे पकौड़ों के साथ सर्व करें, आप इसे चाहे तो समोसों के साथ भी सर्व करें, कचौरियों के साथ। ये इतनी ज़बरदस्त और मज़ेदार बनेगी। ये चटनी ज़रूर बना के रख लीजिएगा और अभी से ही बना के रख लें। अब तो बहुत ही कम दिन रह गए हैं रमज़ान आने में, तो चटनी अभी से बनाना शुरू कर दें और बना के स्टोर कर लें। ये फ्रिज में आराम से एक महीने तक पड़ी रहेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो ये देखिए ये सारा गूदा जो निकाल लिया और अभी ये देखिए कितना पतला है क्योंकि इसमें मैंने मज़ीद और थोड़ा सा पानी डाल दिया था। अब हम इसकी कुकिंग करते हैं। तो सॉस पैन में सबसे पहले हम इमली का पल्प ही डाल देंगे। अभी ये कितना पतला है, अभी हम इसे कुक करेंगे। तो ये देखें एंड में ये थोड़ा सा कचरा रह जाता है, वो नहीं डालना।
तो ये है खजूरों का पेस्ट। तो जैसे ही इमली थोड़ी सी उबलने लगे, इसमें हमने खजूरों का पेस्ट डाल देना है जो हमने भिगोई थी। उसी पानी में हमने खजूरों को ग्राइंड कर लिया। अब डालने से पहले इसे भी हम छान लेंगे, क्योंकि खजूरों का जो थोड़ा सा बारीक बारीक छिलका होता है वो अच्छे से नहीं पिसा जाता। ये देखें, ये रह गया है, इसलिए हमने उसे छान लिया है। अब हम इसे मिक्स करेंगे, थोड़ी देर इसे पकने देंगे और उसके बाद फिर मैं बताती हूँ और हमने इसमें क्या डालना है। ये बहुत ही स्पेशल चटनी आज हम बना रहे हैं, तो आप ये रेसिपी गौर से देखिएगा। अगर आपको अच्छी लगेगी तो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर लीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हों तो। तो इसे मैंने पाँच से सात मिनट तक पकाया है। उसके बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। तो मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और इसमें मैं आधी चम्मच डाल रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्च और आधी चम्मच इसमें मैं भुना कुटा हुआ ज़ीरा डाल रही हूँ। और ये है अदरक का पाउडर, आधी चम्मच ये भी डाल देना है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो अदरक का पाउडर आप ज़रूर डालिएगा, अगर आपके पास ना हो तो कुटी हुई बिल्कुल बारीक थोड़ी सी अदरक ले लें और उसका पानी निचोड़ लें, वो डाल दें एक चम्मच। अब हमने डाला है बिल्कुल थोड़ा सा food colour, red food colour मैंने एक पिंच डाला है, बस एक चुटकी से ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि हल्का सा इसको कलर आ जाएगा और वो बहुत ही अच्छा लगता है। क्योंकि हमने इसमें खजूरें भी डाली हैं और इमली भी है और इसमें हम डाल देंगे अब चीनी। तो चीनी मुझे ज़्यादा नहीं डालनी पड़ रही क्योंकि मैंने इसमें खजूरें डाली हैं, वो भी मीठी होती हैं, इसलिए मैंने थोड़ी सी चीनी डाल दी। आप चीनी डाल दें या ब्राउन शुगर डाल दें, ये अब आपकी मर्ज़ी है। अब इसे हम मिक्स करेंगे, मज़ीद थोड़ी देर और पकने देंगे। उसके बाद फिर ये देखिएगा थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने पकाना कब तक है। तो ये देखिए, जब ये इस स्टेज पे आ जाए, ये देखें ये पतली है, अभी गाढ़ी नहीं हुई है, तो इसी तरह ही आपने रखनी है और यहाँ पे आपने चूल्हा बंद कर देना है क्योंकि जब ये ठंडी होगी तो और गाढ़ी हो जाएगी। तो ये देखिए ये ठंडी हो गई है, ये देखें ये गाढ़ी होना शुरू हो गई है। अभी ये वैसे ठंडी हुई है, लेकिन अभी मज़ीद जब हम इसे फ्रिज में रख देंगे तो ये और गाढ़ी हो जाएगी। इसलिए आपने पहले से ही इसे बहुत गाढ़ा नहीं करना, ये आपने ख़ास ख्याल रखना है। तो ये देखिए जैसे जैसे ये ठंडी हो रही है और गाढ़ी होती जा रही है। जब मैंने इसे सर्व किया है तो ये देखें ये अब कितनी गाढ़ी हो चुकी है। तो ये है जी मज़ेदार सी Ramzan Mubarak Special Chutney. तो ये आपने ज़रूर ट्राई करनी है और ज़रूर बना के रखनी है। तो इसके साथ ही हम फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।